ओम नमः शिवाय। तंत्र के रचयिता भगवान शिव को मेरा नमस्कार है। आज मैं आपको एक ऐसा गूढ़ रहस्य दूंगा जो कि बरसों से छिपा हुआ था, या फिर यूं कहिए कि छिपा रखा था। अगर ये रहस्य सबको पता चल जाए तो धरती पर कोई भी गरीब ही ना हो। ये एक ऐसा राक्षसी मंत्र है जो कि स्वयं रावण ने रचित किया था और जिसके भी हाथ ये लगा वो मालामाल हो गया। जो रावण ने सोने की लंका बनाई थी, माना जाता है कि वो इसी मंत्र से बनी थी। इसी मंत्र से वो अपने लंका में सोने की बारिश कराया करता था। ये ऐसा मंत्र है जो कि अनजाने रास्तों से धन का प्रवाह आपके घर तक कर देता है। स्वयं रावण रचित है और इसका जो वर्णन है वो रावण संहिता में भी है। और ये इतना चमत्कारी मंत्र है कि बस एक बार आपने ये साधना कर ली तो उसके बाद आपको अमीर होने से कोई नहीं रोक सकता। एक बार इसको यथासंभव इसकी साधना करके देखिए और फिर देखिए किस तरह से आपके जो है धन के भंडार भर जाएंगे। भारत को सोने की चिड़िया कहा जाता था। वो इसीलिए था क्योंकि हमारे ऋषि मुनि जानते थे कि सोना कैसे बनाना है। पहले के ज़माने में पारस पत्थर होता था, कुछ मंत्र होते थे जिससे कि सोना बन सकता था, लेकिन आजकल क्या है कि वो जो विद्या है वो लुप्त हो गई है। लेकिन फिर भी आदि काल से अभी भी कुछ लोगों के पास कुछ ऐसे मंत्र हैं जो कि सोने की बारिश करा सकते हैं, ज़मीन में गड़ा धन आपको दिखा सकते हैं। और ऐसा ही एक मंत्र है रावण संहिता के अंदर जो कि आज मैं आपको दूंगा, जो कि रावण रचित है, स्वयं रावण ने बनाया है। और इसकी जो है एक बार आप साधना कर लेंगे तो आपके भंडार भर जाएंगे। मंत्र इतना कारगर है कि ये मुझे किसी और से मिला है और इसकी जो सार्थकता है वो आप मुझे बताएंगे कि कितना पावरफुल है कितना नहीं। लेकिन जिससे मुझे मिला है उन्होंने बताया मुझे कि ये इतना पावरफुल है कि जिसको भी दोगे वो रातों रात अमीर बन जाएगा। बस ये छोटी सी साधना कीजिए और इसके बाद जो है आपके उन्नति के द्वार खुल जाएंगे।
साधना बहुत ही सरल है। इस मंत्र को ग्यारह माला रोज आपको जपना है और मंत्र शुरू करना है आपको शुक्रवार के दिन। शुक्रवार के दिन से शुरू कीजिएगा और मंत्र में पूरी श्रद्धा रखते हुए इस मंत्र का जाप करते रहिए। तो इक्यावन दिन तक आपको ये साधना करनी है, पचास और एक दिन, इक्यावन दिन तक इसको कीजिएगा तो मातेश्वरी शीघ्र अतिशीघ्र आपसे प्रसन्न हो जाएंगी। ये धरती पर सबसे सटीक मंत्र है मातेश्वरी को प्रसन्न करने के लिए। ऐसी मान्यता है कि अगर कोई व्यक्ति भूले से भी इस मंत्र का जाप कर दे तो भी माता अपना निवास स्थान, उसका घर बना लेती हैं। और ये जो मंत्र है ये अनजाने रास्तों से आपके पास पैसा लेकर आएगा। जहाँ से आपको उम्मीद भी नहीं होती वहाँ से भी आपका पैसा आना शुरू हो जाएगा। यदि आपका धन जो है वो निकल ना रहा हो, किसी को उधार दे रखा हो और सालों साल हो गए लेकिन वो देने का नाम ना ले रहा हो, तो भी ये मंत्र जो है बड़ा कारगर है। इक्यावन दिन कीजिए और इक्यावन दिन से लगभग सात से पंद्रह दिन के भीतर आपको इसका असर दिख जाएगा। लेकिन नित्य प्रतिदिन आपको ये करना है और इसको करते हुए कुछ सावधानियां हैं जो आपको रखनी है। सबसे पहली बात तो आपको मांस मदिरा का सेवन नहीं करना है। सात्विक रहिए और फिर इस मंत्र को कीजिएगा तो आपका जो ये मंत्र है बहुत जल्दी सिद्ध हो जाएगा। और मैं उन सबको बताना चाहूँगा जो कि लक्ष्मी को प्रसन्न करना चाहते हैं, तो ये बहुत ही तीव्र उपाय है। इससे बेहतर उपाय आपको नहीं मिल सकता लक्ष्मी प्राप्ति का। ये कुछ ऐसा आपकी ज़िंदगी में ला देगा जो कि स्थिर लक्ष्मी को आपके यहाँ न्योता दे आएगा। न जाने कैसे कैसे रास्तों से आपके पास पैसा आना शुरू हो जाएगा। यदि आप सड़क पर चल रहे हैं और कहीं ठोकर लगी तो वहाँ पर आपको सोने की ईंट मिलेगी। कुछ ऐसा इससे हो जाएगा। तो मंत्र सुन लीजिए। ह्रीं श्रीं क्लीं ध्व ध्व। मंत्र एक बार फिर से, ह्रीं श्रीं क्लीं ध्व ध्व। इस मंत्र का आपको एक सौ आठ की संख्या में ग्यारह माला प्रतिदिन जाप करना है। जाप करते वक्त आपका जो मुख है वो पूर्व की तरफ होना चाहिए और माँ भगवती के सामने आपको इस मंत्र का जाप करना है ग्यारह माला इक्यावन दिन तक।
मंत्र जब जाप करना शुरू करें तो आपके नीचे जो है ऊन का आसन होना चाहिए या कोई भी लाल कपड़ा हो तो वो भी चल जाएगा। इसके बाद माँ भगवती को कुछ फूल अर्पित कीजिए, कुछ नैवेद्य चढ़ाइए, धूप, लोबान, इन सबसे जो आपका वातावरण है उसको सुगंधित कीजिए और उसके बाद मंत्र जाप शुरू कीजिए। प्रतिदिन ग्यारह माला आपको ये करनी है। ग्यारह माला रोज़ आप कीजिए और पंद्रह दिनों के भीतर भीतर आप पाएंगे कि आपके घर में लक्ष्मी का आगमन हो गया है। अनजाने रास्तों से आपके पास पैसा आ रहा है। और फिर भी अगर कोई दिक्कत आए, कुछ पूछना हो तो आप कॉल कर सकते हैं triple nine two eight four सोलह पच्चीस पर, और मुझे व्हाट्सअप कीजिएगा जो भी आपको पूछना हो तो इसकी पूरी जानकारी आपको दी जाएगी। धन्यवाद।